subjectgo में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राजकुमार सिंह, आप देख रहे हैं subjectgo. आइए सीखते हैं आज का अध्याय how to backup Excel file. आज हम जानेंगे कि एक्सेल फाइल का ऑटोमेटिक बैकअप आप कैसे लेके रख सकते हैं। होता क्या है, जब भी आप एक्सेल में काम करते रहते हैं तो किसी कारण से आपका कंप्यूटर अचानक बंद हो गया, लाइट चले जाने के कारण या पावर बैकअप बंद हो जाने के कारण, तो आपका जो एक्सेल का फाइल है वो सेव नहीं हो पाता है और ऐसे में जो भी आप काम करते रहते हैं वो सारा चीज़ बेकार हो जाता है, आपका मेहनत जो है वो बेकार हो जाता है पूरी तरह से। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है काम करते समय अपना एक जो है फाइल का बैकअप बना के रख सकते हैं, जिससे बाद में जो है आप अपने डाटा को रिकवर कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि कैसे आप एक्सेल फाइल का बैकअप बना सकते हैं। तो देखिए, एक्सेल फाइल का बैकअप बनाने के लिए सबसे पहले अपने एक्सेल फाइल को ओपन कीजिए। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक फाइल ओपन किया है, यहाँ पे नेम है और यहाँ पे सेल है, तो कुछ मैंने इसमें काम कर रखे हैं। अब काम करते समय अभी अगर अचानक मेरा कंप्यूटर बंद हो जाए तो ये चीज़ें जो भी मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ आगे वो यहाँ पे सेव नहीं हो पाएगा और इससे क्या नुकसान होगा मुझे कि बाद में फिर से मुझे जो है फाइल में काम करना पड़ेगा। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि आप जो है अपने एक्सेल फाइल का बैकअप बना के रख सकते हैं एक जगह। तो बैकअप बनाने के लिए दो तरीके होते हैं। एक तो तरीका होता है कि अगर आपने फ़ाइल अभी तक सेव नहीं किया है तो सेव करते समय बैकअप बना सकते हैं। दूसरा होता है कि अगर आपने पहले से फ़ाइल को सेव कर रखा है तो आप जो है यहाँ पे ऑफिस बटन पे क्लिक करके और सेव एज ऑप्शन में जाके फिर से बैकअप जो है शुरू कर सकते हैं इसका। तो चलिए देखते हैं कि कैसे आप ये करेंगे। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने subject go चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे देखिए सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करके subject go चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद एक बेल आइकन आएगा उसे भी दबा दीजिएगा, जिससे आगे आने वाले नए वीडियो आपको फ्री में मिलते रहे और आप फ्री में देख पाए। तो चलिए सीखते हैं कैसे हम जो है एक्सेल फाइल का बैकअप ले सकते हैं। तो देखिए, एक्सेल का फाइल का बैकअप लेने के लिए बहुत ही आसान है। जैसे ये नया फाइल है, अभी तक मैंने इसे सेव नहीं किया, अभी मैंने सिर्फ यहाँ पे ये जो है टाइप ही किया है। तो अब मैं यहाँ पे जाता हूँ ऑफिस बटन पे, या अपने कीबोर्ड से आप कंट्रोल एस कर सकते हैं सेव करने के लिए। ऑफिस बटन पे क्लिक करने के बाद उसके बाद यहाँ पे है सेव ऑप्शन, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा और क्लिक करते समय देखिए यहाँ पे आता है बैकअप का ऑप्शन। अब बैकअप का ऑप्शन कहाँ पे है वो भी मैं आपको बता देता हूँ अभी। तो इस फाइल को सबसे पहले ये पूछ रहा है कि ये फाइल आपको कहाँ सेव करना है, तो डेस्कटॉप चुन सकते हैं या आप किसी ड्राइव में सेव कर सकते हैं, जैसे सी हो गया, डी हो गया, किसी में भी, और डॉक्यूमेंट भी चुन सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डेस्कटॉप चुन लेता हूँ और उसके बाद देखिए यहाँ पे फाइल का नेम देना है, तो यहाँ पे बुक वन लिखा है, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ सेल, या मैं यहाँ पे दे देता हूँ प्रोडक्ट ठीक है, प्रोडक्ट मैंने नाम दे दिया, फाइल का जो नाम है वो प्रोडक्ट यहाँ पे दे दिया है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए सेव बटन के यहाँ पे पास में देखिए क्या दिया है, टूल्स। इस टूल्स पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है जनरल का, इस पे आपको क्लिक करना है। जब इस पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए ये ऑप्शन है एक यहाँ पे चेक लगाने के लिए, ऑलवेज क्रिएट बैकअप, तो इस पे चेक लगाइए और उसके बाद ओके कीजिए और उसके बाद यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करके इसे सेव कर दीजिए। तो ये फाइल हो गया सेव। अब बैकअप का ऑप्शन जो है हमने सेट कर दिया है, लेकिन अभी थोड़ा सा और काम करना है बैकअप के लिए। फिर से यहाँ पे चलिए ऑफिस बटन पे और उसके बाद देखिए यहाँ पे जाना है एक्सेल के ऑप्शन में, यहाँ पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाइए आप सेव में। यहाँ पे सेव में क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे ये जो है अनचेक होगा आपके में, तो इसमें जो है चेक लगाना है, इस पर चेक लगाइए, क्लिक कर दीजिए, चेक लग जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे टाइम दीजिए कि टाइम आप कितने मिनट बाद जो है इस फाइल का बैकअप लेना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ एक मिनट। एक मिनट बाद जो है ये फाइल का बैकअप अपने आप लेता रहेगा एक मिनट पे। तो ये जो है ऑटोमेटिक बैकअप होता है, तो एक मिनट मैंने दे दिया, आप चाहे तो यहाँ पे बढ़ा भी सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मिनट, और उसके बाद नीचे आके यहाँ पे कर देना इसे ओके। तो ये जो है सेव हो गया। अब फाइल का जो है बैकअप अपने आप होता रहेगा। अब क्या करना है, यहाँ पे कोई भी काम कीजिए आप, ठीक है, कुछ भी यहाँ पे टाइप करते रहिए और एक मिनट पे अपने आप जो है फाइल सेव होता रहेगा। अब अचानक अगर लाइट चले जाने के कारण या किसी कारण से कंप्यूटर बंद हो गया तो जो भी चीज़ आपने काम किया एक्सेल में वो सभी आपको दोबारा से मिल जाएगा। तो चलिए उसके लिए देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे डेस्कटॉप पे जो है दो बैकअप फाइल यहाँ पे देखिए बन रहा है। एक यहाँ पे ओरिजिनल फाइल है, दूसरा देखिए यहाँ पे बैकअप वाला है। तो ये जो है अपने आप यहाँ पे बैकअप फाइल दिखाएगा आपके कंप्यूटर में, ठीक है। तो जहाँ पे भी आप फाइल सेव करेंगे वहाँ पे बैकअप आपको देखने को मिलता है। अब चलिए यहाँ पे ये मैंने बैकअप यहाँ पे दे रखा है और मान लीजिए बैकअप आपने सेट कर दिया, फाइल को बैकअप पे लगा दिया है और उसके बाद आपने कोई भी चीज़ फाइल में टाइप किया और उसके बाद आप सोच रहे हैं कि मैं बिना सेव करे फाइल को कट कर दूँ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है आपको। आप अगर काम कर रहे हैं तो आपको सेव करना है या सेव एज कर देना है। अगर आपने ऐसा नहीं किया, अगर आप सिर्फ यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपसे ये विंडो देगा, ये पूछेगा कि क्या ये चीज़ सेव करना है इस फाइल के अंदर या नहीं, यस या नो। अगर आप नो कर देते हैं तो बैकअप भी ये ले लेगा, लेकिन बैकअप में भी ये सेव नहीं लेगा क्योंकि आपने यहाँ पे ऑर्डर दे दिया नो, तो ये फिर नहीं सेव नहीं लेता। ये गलती से अगर बंद हो गया एक्सेल तो ये ऑटोमेटिक सेव करता है, लेकिन अगर आप माउस से क्लिक कर देंगे नो तो सेव ये नहीं करेगा। तो मैं इसे जो है यहाँ पे फ़िलहाल जो है यस कर देता हूँ और फाइल बंद करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे ये फाइल डेस्कटॉप पे दो फाइल आ गया। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है बैकअप ऑफ प्रोडक्ट। ये प्रोडक्ट नाम का जो फाइल मैंने यहाँ पे ओरिजिनल फाइल बना रहा हूँ, इसका बैकअप यहाँ पे तैयार हो रहा है।
तो इस तरह से आप जो है अपने फाइल का बैकअप सेट कर सकते हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये बैकअप आपको कब काम आता है ये फाइल का। जैसे मान लीजिए कभी जो है अचानक से आपका ओरिजिनल फाइल जो है बंद होने के कारण करप्ट हो गया, ख़राब हो गया, वो ओपन नहीं हो रहा है, तो आप जो है अपने बैकअप फाइल को फिर से दूसरे एक्सेल में ओपन करके और जो भी काम आपने किया वो पूरा देख सकते हैं, उसमें फिर से दोबारा काम कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं, खुल जाएगा फाइल। लेकिन अगर आपने बैकअप नहीं बना रखा है किसी भी फाइल का और वो ओरिजिनल फाइल ही ख़राब हो गया, करप्ट हो गया किसी कारण से या डिलीट हो गया, तो फिर जो भी आप काम करते हैं वो पूरा बेकार हो जाता है, फिर से अब आपको काम करना पड़ता है। तो अब आपको ऐसा नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि आप जो है अपने फाइल का बैकअप कैसे बना सकते हैं। चलिए इस ओरिजिनल फाइल को एक बार फिर से ओपन कीजिए और इसमें मैं आपको डेस्टिनेशन दिखाता हूँ कि बैकअप का जो डेस्टिनेशन होता है वो कहाँ पे होता है। तो यहाँ पे ऑफिस बटन पे क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे एक्सेल ऑप्शन में जाइए और उसके बाद यहाँ पे सेव में जाइए और उसके बाद देखिए यहाँ पे ये बता रहा है कि जो बैकअप का ऑप्शन है वो देखिए कहाँ पे ले रहा है, ये यहाँ पे दे रहा है auto recover file location. Auto recover यानी कि ये ऑटोमेटिक रिकवर कहाँ से करेगा, इस लोकेशन के से करेगा, ठीक है। सी में जाएगा, उसके बाद यूज़र में, उसके बाद यहाँ पे राजकुमार सिंह के नाम से फोल्डर है और यहाँ पे डॉक्यूमेंट में, यहाँ से ये रिकवर कर लेगा। और फाइल लोकेशन जो डिफ़ॉल्ट है वो भी यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट यहाँ पे मिल रहा है, तो यहाँ से जो है ये फाइल लोकेशन ये आ रहा है। तो इस तरह से आप जो है लोकेशन देख सकते हैं। अगर आप चाहें तो ये लोकेशन चेंज भी कर सकते हैं, जैसे बैकअप वाला फाइल अगर डेस्कटॉप पे नहीं रखना है आपको, कहीं दूसरे या तीसरे ड्राइव में रखना है, तो वो भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना पड़ता है, देखिए उसके लिए यहाँ पे कैंसिल कीजिए इसको फ़िलहाल। उसके लिए आपको यहाँ पे जाना है सेव ऑप्शन में, यहाँ पे सेव में जा सकते हैं या सेव एज में। अगर आपने पहले से फाइल को सेव कर रखा है तो आपको सेव एज में जाना होता है, तो यहाँ पे सेव एज पे क्लिक कीजिए और आप जो है यहाँ से इसको किसी ड्राइव में ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे जो है आपके पास सी होता है, डी होता है, तो यहाँ पे कोई भी ड्राइव आप ले सकते हैं। तो किसी ड्राइव में भी जो है बैकअप फाइल को रख सकते हैं। तो बैकअप का तरीका मैंने आपको बताया कि बैकअप का ऑप्शन कैसे सेट करते हैं। जैसे मान लीजिए ये मैंने यहाँ पे डी ड्राइव ले लिया, या मान लीजिए मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट चुन लिया और उसके बाद यहाँ पे फाइल का नाम देना है और उसके बाद यहाँ पे टूल्स ऑप्शन आता है, यहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ पे लेना है जनरल ऑप्शन और उसके बाद यहाँ पे ऑलवेज क्रिएट बैकअप पे क्लिक करना है, ओके करना है और उसके बाद सेव करा देना है। इसे सेव करा दिया आपने और उसके बाद फिर से यहाँ पे फाइल ऑप्शन में जाना है और उसके बाद यहाँ पे एक्सेल ऑप्शन पे और उसके बाद यहाँ पे जाना है सेव में और उसके बाद यहाँ पे ये चेक करना है कि यहाँ पे ये चेक लग रहा है या नहीं। यहाँ पे सेव ऑटो रिकवरी पे चेक लगा होना चाहिए और यहाँ पे टाइम भी होना चाहिए कि कितने मिनट बाद जो है ये ऑटोमेटिक बैकअप लेता रहेगा और उसके बाद ओके कर दीजिए। और उसके बाद यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे डॉक्यूमेंट के अंदर जाके तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा वो फाइल जो रिकवर लेगा, यहाँ पे बैकअप लेगा। तो देखिए यहाँ पे प्रोडक्ट के नाम से आ गया। तो इस तरह से आप जो है अपने फाइल का बैकअप ले सकते हैं।
इससे दो फायदे होते हैं कि अगर अचानक फाइल बंद हो गया, कंप्यूटर बंद हो जाने से, तो भी जो है जितना भी आपने काम किया वो फिर से काम ले सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो बता देता हूँ मैं आपको। जैसे मान लीजिए यहाँ से मैंने ये फाइल बंद कर दिया और मैं यहाँ पे दिखाऊँ कि ओरिजिनल फाइल मान लीजिए ये जो है ख़राब हो गया, जो प्रोडक्ट वाला ओरिजिनल फाइल है ये ख़राब हो गया, तो मेरे पास क्या है, बैकअप वाला फाइल है। यहाँ पे लिखा है ना बैकअप ऑफ प्रोडक्ट, यानी कि प्रोडक्ट वाले फाइल का बैकअप ये है। तो ओरिजिनल फाइल ख़राब हो गया या डिलीट हो गया तो मैं इस फाइल को यहाँ पे डबल क्लिक करके इसे ओपन करके इसमें फिर से काम कर सकता हूँ। ठीक है, यहाँ पे येस करेंगे आप तो ये जो है खुल के आ गया, देखिए इस तरह से यहाँ पे। और अगर आपको अपने फाइल का बैकअप बंद करना है तो बंद कैसे करेंगे, देखिए उसके लिए यहाँ पे क्लिक कीजिए और उसके लिए यहाँ पे जाइए एक्सेल ऑप्शन में और उसके बाद यहाँ पे सेव में जाइए और इसको यहाँ से अनचेक कर दीजिए और उसके बाद ओके कर दीजिए। ओके कर दिया आपने और उसके बाद जो भी डेस्कटॉप पे आपका फाइल का बैकअप है उसे जो है डिलीट कर दीजिए, तो बैकअप जो है वो बंद हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जाना है फाइल में और उसके बाद यहाँ पे सेव करना है या सेव एज पे क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे आपको मैंने बताया था कि यहाँ पे टूल्स पे क्लिक करके यहाँ पे जनरल ऑप्शन पे क्लिक करते हैं बैकअप लेने के लिए, तो यहाँ से इसको कर दीजिए अनचेक और उसके बाद ओके कर दीजिए और उसके बाद फाइल को कहीं पे भी ले जाके जो है सेव कर दीजिए, किसी भी लोकेशन पे सेव कर दीजिए। अब जो है आपके फाइल का जो बैकअप हो रहा था वो बैकअप अब नहीं होगा। तो इस तरह से आप जो है अपने फाइल का बैकअप भी बंद कर सकते हैं। एम एस एक्सेल में आज हमने सीखा कि एक्सेल फाइल का ऑटोमेटिक बैकअप कैसे लेते हैं और अगर बैकअप बंद करना हो तो बैकअप हम बंद कैसे कर सकते हैं और बैकअप हम क्यों लेते हैं और इससे क्या-क्या हमें फ़ायदे हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आपका कोई सवाल है और आप मुझसे अपना कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप जो है subject go dot in website पे जाके अपना सवाल मुझसे पूछ सकते हैं। और subject go dot in website का यूज़ कैसे करना है, अपना सवाल वहाँ पे कैसे पूछे, इसके बारे में subjectgo का वीडियो पहले से बना हुआ है। उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ पे क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। और अगर अभी तक आपने subject go चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद एक बेल का आइकन आएगा उसे भी दबा दीजिएगा, जिससे इसी तरह के आगे आने वाले नए वीडियो आपको फ्री में मिलते रहे और आप देख पाए। और देखते रहिए subjectgo और सीखते रहिए। धन्यवाद।